हेलो एवरीवन, आज का क्वेश्चन जो है आप लोगों को थंबनेल देख करके समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन ये है कि y x to the power zero is equal to one where x is any non zero real number. यानी कहने का मतलब है कि अगर x का पावर जीरो कर देते हैं या फिर a का पावर जीरो कर देते हैं, बात वही है, तो उसका वैल्यू कितना आता है, तो वन आता है। यहाँ पे क्या है कि अगर x है या फिर a है तो x या फिर a जो है नॉन जीरो रियल नंबर्स होना चाहिए। तो आखिर ऐसा क्यों होता है और इसके पीछे का क्या रीजन है, एक एक कंसेप्ट जो है हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे ध्यान से, जैसे मान लेते हैं कि आपको कोई नंबर हम दे देते हैं वन और इसका पावर क्या कर देते हैं जीरो, वैल्यू क्या होता है वन होता है। मान लेते हैं यहाँ पे हम टू लिख दिए, टू लिख दिए और इसका पावर क्या कर दिए जीरो, तो भी वैल्यू कितना हो जाता है one. Minus one by two लिख दिए और इसका पावर क्या कर दिए जीरो, तो भी वैल्यू वन हो जाता है। अगर यहाँ पे हम रूट टू लिख देते हैं और इसका पावर जीरो कर देते हैं तो भी वैल्यू वन हो जाता है। मान लेते हैं minus root three by four कर देते हैं और इसका पावर क्या कर देते हैं जीरो, तो भी वैल्यू वन हो जाता है। Minus nine by seven power zero कर देते हैं तो भी वैल्यू वन हो जाता है। यानी कहने का मतलब है कि बेस जो है कोई भी नॉन जीरो रियल नंबर हम लोग लेते हैं और उसका पावर जीरो कर देते हैं तो वैल्यू ऑलवेज वन होता है। इसका रीजन हम लोग समझेंगे। एक चीज़ ये भी जान लीजिए, अगर आप जीरो का पावर जीरो कर देते हैं तो उस सिचुएशन में वैल्यू जो है वन के इक्वल नहीं होता। यानी कहने का मतलब है कि जीरो का पावर अगर हम जीरो कर देते हैं तो वैल्यू जो है वन के इक्वल नहीं है। यानी यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं ना कि जीरो के अलावा कोई भी दूसरा रियल नंबर आप ले लीजिए, कोई भी रियल नंबर, वो आपका रेशनल है, इरेशनल है, पॉजिटिव है, निगेटिव है, कोई मतलब नहीं है। पावर जीरो कर देने के बाद वैल्यू वन ही होता है। लेकिन अगर आप जीरो का पावर जीरो कर देते हैं तो उस सिचुएशन में जो होता है वैल्यू वन नहीं होता। तो इस एक एक कंसेप्ट को जो है इस वीडियो में हम एक्सप्लेन करने वाले हैं। तो आइए सबसे पहले हम लोग प्रूफ करते हैं कि अगर एक्स का पावर जीरो है, एक्स का पावर जीरो है तो वैल्यू वन क्यों होता है। तो हम एक्स का पावर जीरो बोले या फिर ए का पावर जीरो बोले, बात एक ही है, समझ रहे ना। यहाँ एक्स लिखे या फिर ए लिखे, इससे कोई दिक्कत नहीं है। तो आइए हम क्वेश्चन को एक बार यहाँ पे लिखते हैं। क्वेश्चन हमारा क्या कि why does, why does x to the power zero is equal to one where, where x is any non zero, where x is any non zero real number, यानी x जो है हमारा कोई भी नॉन जीरो रियल नंबर हो सकता है। तो एकदम कंसंट्रेट होकर देखिएगा, सिंपल प्रूफ है, इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं होगा। आप सबसे पहले जान लीजिए कि अगर यहाँ पे हम लिख रहे हैं फॉर्मूला कि a to the power m है by a to the power n है, तो इसका वैल्यू क्या होता है, तो a to the power m minus n. ये आपको पहले से पता होगा, एक्सपोनेंट में जानते होइएगा कि अगर a to the power m है by a to the power n, तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, तो a to the power m minus n लिख सकते हैं। तो ऐसे यहाँ पे लिखेंगे कि सिंस X to the power m है by x to the power क्या है, एन है, इक्वल क्या होता है, तो x to the power m minus n होता है, ठीक है। यहाँ पे हमको प्रूव करना है कि x का पावर जीरो होगा देन इसका वैल्यू क्या होगा, तो वन होगा। तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि m और n दोनों फिलहाल डिफरेंट दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे हम दोनों को सेम लेकर के चलते हैं। यानी यहाँ पे हम सपोज कर लेते हैं कि हमारा m जो है किसके इक्वल है, n के इक्वल है। अब जब सपोज कर लीजिएगा ना तो ऊपर क्या हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा x का पावर m है तो m के जगह हम n डाल सकते हैं, और बाई नीचे भी x का पावर क्या हो जाएगा, तो n हो जाएगा। यानी m और n दोनों सेम है तो m के जगह भी हम n पुट कर दिए। इधर आते हैं तो फिर m के जगह n पुट कर देंगे तो n और पहले से माइनस एन अवेलेबल है। अब आपको पता है कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर अगर दोनों सेम है, नॉन जीरो है, तो कट जाएगा। जैसे मान लेते हैं कि हम थ्री बाई थ्री लिख रहे हैं तो कट करके वैल्यू क्या आता है, वन आता है। Root seven by root seven कर देते हैं, कट जाएगा तो वैल्यू क्या आएगा, वन। यानी ऊपर नीचे सेम होना चाहिए नॉन जीरो नंबर, तो कट के वैल्यू वन आता है। तो यहाँ भी देख रहे हैं न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों सेम है तो ये कट जाएगा तो वैल्यू क्या दे देगा, तो वन दे देगा। अच्छा इधर आइएगा तो x का पावर n माइनस एन, तो ये प्लस एन ये माइनस एन ये भी आपका कट जाएगा, तो x का पावर क्या बचेगा, तो जीरो बचेगा। यानी फाइनली यहाँ से हमको क्या मिला कि अगर x का पावर जीरो है देन उसका वैल्यू क्या होता है, तो वन होता है। यानी x का पावर जीरो है तो उसका वैल्यू क्या होगा, वन होगा। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना है कि x का ऐसा नंबर होना चाहिए तो नॉन जीरो रियल नंबर होना चाहिए। x जो है आपका नॉन जीरो रियल नंबर होना चाहिए, देन ऐसा वैलिड होगा, अदरवाइज वैलिड नहीं होगा। अब एक चीज़ इसमें और जानने वाला बात है कि अगर जीरो का पावर जीरो कर देते हैं तो क्या वैल्यू वन होगा, तो नहीं। यानी जीरो का पावर जीरो कर दीजिएगा तो वैल्यू वन नहीं होता। इसका रीजन क्या है, तो सबसे पहले आप जान लीजिए कि यहाँ पे x का पावर m है बाई x का पावर n है, तो इसका वैल्यू हम लोग लिखे हैं x to the power m minus n, ठीक है। तो यहाँ पर हम m और n दोनों को सेम लेकर के चले हैं, फिर यहाँ देख रहे हैं कि ऊपर नीचे सेम हो गया तो कट गया। अब एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि मैथमेटिक्स में कहीं भी जैसे मान लेते हैं कि हम जीरो बाई थ्री लिख रहे हैं तो हमारा रिजल्ट जीरो आएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर हम थ्री बाई जीरो कर देते हैं तो हमारा रिजल्ट क्या हो जाता है, अनडिफाइंड हो जाता है। रिजल्ट हमारा क्या हो जाता है, अनडिफाइंड, यानी इसको हम डिफाइन नहीं कर सकते हैं, इसका वैल्यू नहीं बता सकते हैं। तो वैसे ही कहने का मतलब है कि समझिए कि अगर हम ऐसा लिखते हैं, अगर हम x के जगह जीरो पुट कर देंगे तो ऊपर जीरो का पावर m हो जाएगा और नीचे जीरो का पावर n हो जाएगा, तो जीरो बाई जीरो हो जाएगा। अगर m n को सेम भी रखते हैं तो जीरो बाई जीरो जो कि हमारा क्या हो जाता है, अनडिफाइंड, यानी कि इनडिटर्मिनेट फॉर्म हो जाता है, इसका फिक्स वैल्यू नहीं बता सकते हैं। इसी कारण से जीरो का पावर जीरो जो होता है इनडिटर्मिनेट फॉर्म में आ जाता है, यानी इसका वैल्यू वन नहीं होता। ध्यान रखना है कि डिनोमिनेटर में कभी जीरो नहीं आना चाहिए, डिनोमिनेटर में जो है कभी भी जीरो नहीं आना चाहिए। न्यूमरेटर में जीरो आएगा तो चलेगा, बट डिनोमिनेटर में अगर जीरो आता है तो नहीं चलेगा, इनडिटर्मिनेट फॉर्म हो जाता है, यानी उसका फिक्स वैल्यू नहीं मिलने वाला। तो ध्यान रखना है कि अगर x के पावर जीरो है तो वैल्यू वन होगा, लेकिन इसके लिए कंडीशन है कि x आपका नॉन जीरो रियल नंबर होना चाहिए। अगर x का वैल्यू जीरो हो जाता है तो फिर ये आपका फॉल्स हो जाएगा। तो एक ही एक्सेप्शन है इसमें कि x का वैल्यू जीरो नहीं होना चाहिए। इसके अलावा आप कोई भी नॉन जीरो रियल नंबर ले सकते हैं, सबके लिए वैलिड है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, थैंक यू।